हेलो एवरीवन, आज बनाएँगे हम गाजर का रायता और ये दही है, फ्रेश दही, और इसको मैं थोड़ा फेंट लेती हूँ। और इसमें अब हम डालेंगे काला नमक। काला नमक से थोड़ा टेस्ट अच्छा आता है। और ये डाल दिया है काला नमक। और उसके बाद इसमें डालेंगे हम चाट मसाला। ये चाट मसाला डाल दिया है। और अब इस दोनों चीज़ों को इसमें दही में मिला लेंगे बिल्कुल अच्छे से। और ये देखो दही में ये दोनों चीज़ें अच्छे से मिल गई है। उसके बाद इसमें कुटी हुई हरी मिर्च, जिसमें लहसुन, अदरक वगैरह था, और इन तीनों को हम मिक्स कर देते हैं वो भी दही में। तो उसके बाद थोड़ी सी रेड चिल्ली कलर के लिए डाल देते हैं। तो ये देखो, फिर इसको भी मिक्स कर दिया है। अब इसे देखो कितना अच्छा कलर आ गया रेड चिल्ली डालने से। और इसमें ये उबली हुई गाजर को हमने इसमें डाल दिया है। तो देखो, बिल्कुल इनको मिला के दही में, जब तक ये गाजर दही में ना मिले तब तक इसको ऐसे ही चलाते रहें। और देखो ये अच्छे से इसमें घुल चुकी है। और अब घी में ये थोड़ा जीरा डाल के इसको गर्म किया जा रहा है। और अब इसमें आग लग चुकी है थोड़ी सी, तो ये बहुत अच्छा टेस्ट होता है। और जब इसमें डालते हैं तो और भी आग लगती है। और ये देखो और आग लगी, और तभी हमें ना इसके ऊपर जस्ट प्लेट रखनी होती है ताकि इसकी खुशबू इस रायते में ही हो। और ये देखो मैंने इसको ढक दिया है। अब दो मिनट के बाद इसको उठा, देखो कितना अच्छा लग रहा है। और ये अब बन के वैसे तैयार हो चुका है। अब इसमें धनिया जो हमने धो के काट रखा था इसमें थोड़ा डाल देते हैं, और इससे थोड़ा इसका कलर और स्वाद थोड़ा बढ़ जाएगा रायते का। तो ये देखो कितना अच्छा लग रहा है रायता। अब ये थोड़ी ना थिक थी दही, और इसमें थोड़ा सा पानी हम डाल देते हैं ताकि खाने में अच्छा रहेगा। और ये देखो कितना अच्छा बन गया है रायता गाजर का। अब इसके आगे सब्जी भी फीकी है। और ये देखो इसका फाइनल लुक। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताना। मेरे को तो बहुत अच्छा लगा खाने में। Thank you.